Hello friends, welcome to Jyoti's kitchen. Friends, आज हम बनाएंगे मेथी की एकदम फुली फुली कुरकुरी स्वाद से भरपूर कचौरियाँ। ये कचौरियाँ बहुत ही टेस्टी बनती हैं। हम इसे बच्चों के लंच बॉक्स में रख सकते हैं, नाश्ते के लिए बना सकते हैं, कभी भी बना के खा सकते हैं, या फिर हम इसे लंबी यात्रा कर रहे हैं तो उसके लिए भी बना के रख सकते हैं। ये ज़्यादा टाइम तक चलती हैं। इसे हम चाय के साथ खाएं या फिर किसी मीठी चटनी के साथ खाएं, बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के करीब मेथी को अच्छे से धुल के काट लिया है। अब मैंने कढ़ाई में एक से डेढ़ चम्मच तेल को गर्म किया है, जिसमें हम मेथी डाल के भुनेंगे। फ्रेंड्स, आप तेल की जगह पे घी भी ले सकते हैं। तो मैंने मेथी को इसमें डाल दिया है और इसे भुनना शुरू कर रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे हमें इसे बराबर चलाते हुए बिना ढके भुन के सॉफ्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी मेथी सॉफ्ट हो गई है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और आटे का डो लगाने की तैयारी करेंगे। यहाँ पे मैंने दो कप के लगभग आटा लिया है गेहूं का। अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन क्रश करके डाल रही हूँ, इससे अच्छा टेस्ट आएगा। इसके साथ ही मैंने सौंफ और जीरा को दरदरा पीस करके आधा आधा चम्मच डाला है। दो पिंच हींग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और इसके साथ ही मैंने स्वाद अनुसार नमक मिलाया है। इसके बाद मैंने दो चम्मच ऑयल को डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें सॉफ्ट किया हुआ मेथी पत्ता मिला ले रही हूँ और इसे मैश करते हुए आटे को बाइंड कर ले रही हूँ। फ्रेंड्स, हमें इसमें दो चम्मच दही भी डाल देना है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसके भी कर सकते हैं, लेकिन दही से आटा का डो लगाने पे और अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी स्प्रिंकल करते हुए आटे का अच्छा सा डो तैयार कर लिया है। हमें इसे बहुत सॉफ्ट नहीं बनाना है और ना ही बहुत टाइट डो लगाना है। तो अब मैं इसे ऊपर से ऑयल लगा के पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख दी हूँ। अब दस मिनट हो गए हैं तो मैंने इसे फिर से थोड़ा सा हाथों से मैश किया है और इसकी लोइयाँ बनाना शुरू कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, हमें जिस साइज़ की पूड़ी बनानी है उसी साइज़ की लोइयों को बना के रख लेना है। एक बार में लोई बनाने से हमारी सारी पूड़ी का साइज़ एक ही जैसे बनेगा। तो मैंने यहाँ पे लोइयाँ बना ली हैं और इसे पेड़े का आकार दे दे रही हूँ। अब हमें इसे पूड़ी बेलने के लिए ले चलना है। तो यहाँ पे मैंने एक लोई ली है और इसे थोड़ा सा ऑयली कर लिया है। अब मैं इसे पूड़ी का शेप दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स, हमें इसे बहुत पतला नहीं बेलना है और ना ही ज़्यादा मोटा रखना है। तो यहाँ पे मेरी पहली पूड़ी बेल के तैयार है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरीके से इसे बेल लिया है और इसी प्रकार से हमें बाकी बची पूड़ियों को भी बेल लेना है।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी प्रकार से मैंने बाकी पूड़ी को भी बेल लिया है। अब हम इसे ले चलते हैं तलने के लिए। तो मैंने कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है। तेल हमें हाई फ्लेम पे एकदम अच्छे से गरम कर लेना है और हाई टू मीडियम फ्लेम पे हमें पूड़ी को तलना है। यहाँ पे मैंने पहली पूड़ी इसमें डाली है और इसे धीरे धीरे प्रेस करते हुए इस पर थोड़ा सा ऑयल ऊपर से डालते हुए तलना है, तभी हमारी पूड़ी अच्छे से फूलेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूड़ी धीरे धीरे फूलना शुरू हो गई है और ये काफ़ी अच्छे से फूल रही है। हम इसका साइड चेंज कर देंगे। जब ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगी तब हम इसका साइड चेंज करेंगे और दूसरे साइड से भी मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से तल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पहली पूड़ी को तल के निकाल लिया है। अब इसी प्रकार से मैंने दूसरी पूड़ी को भी इसमें डाल दिया है और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे तलना शुरू किया है। ये देखिए, ये भी कितने अच्छे से फूल रही है। और यहाँ पे हमारी मेथी की पूड़ी कहें या कचौड़ी एकदम फूली फूली खस्ता बन के निकल रही है। अब बाकी बचे हुए पूड़ियों को भी हमें ऐसे ही करके एक दो डालते हुए तल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बाकी बची हुई पूड़ियों को भी अच्छे से तल लिया है और ये काफ़ी अच्छी फूली फूली बन रही हैं। अब हम इसे खाने के लिए प्लेट में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी मेथी की गर्मा गर्म फूली फूली कचौरी या पूड़ी कहें बन के तैयार है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये अंदर से भी काफ़ी अच्छी दिख रही है। अब हम इसे चाय के साथ नाश्ते में खाएं या फिर किसी मीठी चटनी के साथ खाएं या ऐसे भी हम इसे खा सकते हैं। बहुत अच्छा स्वाद आता है इसका। तो फ्रेंड्स, अगर ये हमारा वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए। इसके साथ ही अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।